नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आपकी अध्यापिका आशिमा महाजन आज लेकर आई है class 8 की बुक है NAI Deep Manika, जिसका चैप्टर 9 मैं अपलोड करने जा रही हूँ। आप सोच रहे होंगे कि class 8 NAI Deep Manika तो मैम आपने शुरू ही नहीं की है, सिर्फ क्लास 5 की शुरू की है और क्लास 6 के दो ही चैप्टर डाले हैं। मुझे किसी बच्चे की डिमांड आई थी कि मैम ये चैप्टर अपलोड कर दीजिए, तो मैं किसी को भी अपने चैनल पर निराश नहीं होने दूंगी। चलिए NAI Deep Manika Class 8 का चैप्टर 9 आज अपलोड करने जा रही हूँ। इसके बाद अगर फिर भी आपको चैप्टर की डिमांड 8 चैप्टर से आगे चाहिए होगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं सोच रही थी कि क्लास 8 की बुक जो है वो मैं नए सेशन से शुरू करती, लेकिन बीच में अगर किसी बच्चे ने बोला है तो बिल्कुल डलेगा चैप्टर, जिसको जो चाहिए वही डलेगा इस चैनल पर, ठीक है। तो आज आपका पाठ है क्लास 8 का चैप्टर 9 है कन्यां संरक्षेत् पाठयेत् च। समझ ही गए होंगे मीनिंग। जी हाँ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बिल्कुल सही। सरकार द्वारा देश की बेटियों का भविष्य उज्जवल बनाने के लिए ये योजना शुरू की गई है, आप सबको पता ही है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का आरंभ कब हुआ है? 22 जनवरी 2015 को। किसने किया है? हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने। आप सब जानते हैं इस योजना के अंतर्गत बेटी के माता पिता को क्या क्या सुविधाएं दी गई हैं, है ना। आप सब जानते हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना बालिकाओं के उज्जवल भविष्य के लिए है और एक लाभकारी योजना है ये। अब केंद्र सरकार देश की बालिकाओं को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत 10 वर्ष तक की बालिकाओं के लिए एक और योजना की सुविधा उपलब्ध कर रही है, सुकन्या समृद्धि योजना, अगर आपने सुना होगा तो। ऐसा इसलिए इस योजना का उद्देश्य यही है कि लड़कियों का स्तर जो है लड़कों की तुलना में कम हो रहा है और लड़कियों को बोझ समझा जाता है, इसलिए उनकी भ्रूण हत्या कर दी जाती है। इस समस्या को देखते हुए केंद्र सरकार द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना को शुरू किया गया है। इस योजना के जरिए बेटियों के भविष्य की उज्जवल कामना के लिए और उन्हें शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ाने के लिए योजना शुरू की गई है। चलिए पाठ शुरू करती हूँ। पाठ का इंट्रोडक्शन देना बहुत जरूरी था। ये स्क्रीन पर जो आप पेज देख रहे हैं ना, विधि लिंग लकार, ये आपको इसलिए दिखाया गया स्टूडेंट्स ताकि आप समझ जाएं कि क्री धातु का विधि लिंग लकार आगे एक्सरसाइज में या फिर आप जब भी पाठ सुनेंगे तो उसमें वाक्य नजर आएंगे। तो एक बार आप मेरे से सुन लीजिए। एक वचन में क्री धातु है जिसका मतलब होता है करना। क्री धातु का एक वचन प्रथम पुरुष का रूप होता है कुर्यात, द्विवचन कुर्याताम और बहुवचन कुर्यु, मध्यम पुरुष कुर्याह, कुर्यातम और कुर्यात, उत्तम पुरुष कुर्याम, कुर्याफ और कुर्याम। ओके, क्लियर? चलिए पाठ शुरू करूं। कन्याम संरक्षेत पाठेत च। <clears throat> नम चलिए मैं पढ़ रही हूँ।
लेसन नंबर 9 है आपका कन्यां संरक्षेत् पाठयेत् च। अस्माकं देशे अद्यापि पुरुष प्रधान समाजः वर्तते। अस्माकं देशे मतलब हमारे देश में, अद्यापि दो वर्ड से मिलकर बना है, अद्य प्लस अपि, अद्य धन अपि, आज भी। ओके, तो हमारे देश में आज भी पुरुष प्रधान है समाज वर्तते, पुरुष प्रधान समाज है। क्लियर? हमारे देश में आज भी पुरुष प्रधान समाज है। एतेन कारणेन पुत्रा पुत्रीभ्यः श्रेष्ठतरा मन्यन्ते। एतेन कारणेन इसी कारण से, पुत्राः पुत्र, पुत्रीभ्यः श्रेष्ठतरा पुत्रियों से श्रेष्ठ, मन्यन्ते माने जाते हैं। जनाः पुत्रेभ्यः इच्छन्ति ना तु पुत्रीभ्यः, लोग पुत्रों की इच्छा करते हैं ना कि पुत्रियों की। आधुनिके समाजे अपि, आधुनिक समाज में भी, अपि लगा हुआ है ये, आधुनिक समाज में भी अनेकेषु स्थानेषु अनेक स्थानों पर बाल्यकाले बचपन में एव ही पुत्रीणां वधं तासां भ्रूण हत्या च भवति, पुत्रियों का वध और शिशु हत्या होती है। आधुनिक समाज में भी अनेक स्थानों पर बचपन में ही पुत्रियों का वध और शिशु हत्या होती है। एतेन कतिपयेषु इस कारण से, कतिपयेषु राज्येषु कुछ राज्यों में, पुरुषाणाम संख्याया वृद्धि पुरुषों की संख्या में वृद्धि, नारीणाम संख्यायाम च ह्रासः दृश्यते और नारियों की यानी कि स्त्रियों की संख्या में कमी दिखाई देती है। फिर से रिपीट कर देती हूँ, इस कारण से कुछ राज्यों में पुरुषों की संख्या में वृद्धि और स्त्रियों की संख्या में कमी दिखाई देती है। एतेन असंतुलनेन इम्बैलेंस, इस असमानता के कारण समाज व्यवस्थाया अवनति भवति, सामाजिक व्यवस्था का पतन होता है, अवनति होता है डिक्रीज होना, पतन होता है। क्लियर फर्स्ट पैराग्राफ। चलिए सेकंड, अशिक्षा एव अशिक्षा ही एतासाम कुरीति नाम, एतासाम मतलब इन, कुरीति नाम कुरीतियों, बुरी कुरीतियों, बुरी रीतियों का, कुरीति नाम का मतलब होता है बुरी रीतियों। अशिक्षा ही इन बुरी रीतियों मूल कारणम का मूल कारण है। ठीक है, वयम पश्यामः हम देखते हैं, यत कि शिक्षित राज्येषु शिक्षित राज्यों में एषा कुप्रथा नगण्या अस्ति, ये कुप्रथा ना के बराबर है। नगण्या मतलब ना के बराबर। हम देखते हैं कि शिक्षित राज्यों में ये कुप्रथा ना के बराबर है। अतएव इसलिए अस्माकं कर्तव्यमस्ति हमारा कर्तव्य है, यत कि यत वयम अस्मिन् विषये लोकान शिक्षितान कुर्याम, कि हम इस विषय में लोगों को, लोकान मतलब लोगों को, शिक्षितान कुर्याम शिक्षित करें। ओके। ईदृशीं परिस्थितिं दृष्ट्वा, ऐसी परिस्थिति देखकर, काश्चित सामाजिक संस्था, कुछ सामाजिक संस्थाओं ने नारीनाम शिक्षणाय, नारियों की शिक्षा के लिए, जनान प्रेरितम अकुर्वम, लोगों को प्रेरित किया। क्लियर सेकंड पैराग्राफ फिर से रिपीट कर देती हूँ। अशिक्षा ही इन बुरी रीतियों का मूल कारण है। हम देखते हैं कि शिक्षित राज्यों में ये कुप्रथा ना के बराबर है, इसलिए हमारा कर्तव्य है कि हम इस विषय में लोगों को शिक्षित करें। ऐसी परिस्थिति देखकर कुछ सामाजिक संस्थाओं ने नारियों की शिक्षा के लिए लोगों को प्रेरित किया। अद्यत्वे आजकल, कन्याः महिलाएं, निज परिवारस्य अपने परिवार के, सहयोगेन सहयोग से, सर्वेषु क्षेत्रेषु सभी क्षेत्रों में, स्व प्रयत्नेन अपने प्रयत्न से, उद्यमेन परिश्रम से, शिक्षा और शिक्षा से, च का मतलब और, उच्च पदेषु उच्च पदों पर, विद्यमान संति विद्यमान है। फिर से रिपीट कर रही हूँ, आजकल महिलाएं अपने परिवार के सहयोग से सभी क्षेत्रों में अपने प्रयत्न, परिश्रम और शिक्षा से उच्च पदों पर विद्यमान है। क्लियर? ता स्वदेशस्य, वे स्वदेश की, अपने देश की, कीर्ति पताका यश की ध्वजा को धारित्वा धारण करके अग्रे अग्रे एव गच्छन्ति आगे ही आगे जा रही हैं। अधुना एता अब ये वायुयान चालिका, चिकित्सकाः डॉक्टर, प्रबंधिकाः मैनेजर, अभियंतारः इंजीनियर, सेना प्रमुखा च भूत्वा और सेना प्रमुख बनकर उच्च पदान अलंकुर्वन्ति उच्च पदों को सुशोभित कर रही हैं। सुन लीजिए, एयर होस्टेस के लिए कहा गया है ये अब ये वायुयान चालिका, डॉक्टर, मैनेजर, इंजीनियर और सेना प्रमुख बनकर उच्च पदों को सुशोभित कर रही हैं। पूर्वे अपि पहले भी, अनेकाः नार्य अनेक महिलाओं ने, स्वदेशस्य अपने देश, समाजस्य च और समाज की, उत्थानाय उन्नति के लिए, बहुनी कार्याणि अकुर्वन् बहुत से काम किए। पहले भी अनेक महिलाओं ने अपने देश और समाज की उन्नति के लिए बहुत से काम किए। यथा Lakshmibai, Ahilyabai Holkar, Margaret Thatcher, महारानी एलिजाबेथ, इंदिरा गांधी, भंडारनायके आदि विश्व प्रसिद्ध नार्य अभवन। जैसे Lakshmibai, Ahilyabai Holkar, Margaret Thatcher, Elizabeth, Indira Gandhi, Bandaranaike आदि विश्व प्रसिद्ध महिलाएं हुई। क्लियर? यदि एता संरक्षिता पालिता शिक्षिताः च न स्युः तर्हि कथा कथं ता उच्च पदानि शोभितुं समर्था भवेयुः। कहते यदि ये संरक्षित, एता का मतलब ये, संरक्षिता का मतलब रक्षित, पालिता का मतलब पालित, शिक्षिता का मतलब च शिक्षिता और शिक्षित, ना स्यु ना होती, तरही तो उच्च पदानी शोभिता, उच्च पदों को वे सुशोभित करने में कैसे समर्थ होती, शोभितुम समर्था भवेयु, है ना। कथम लिखा है ना, कथम का मतलब कैसे। तो फिर से सुन लो, पूरा पैराग्राफ बोल रही हूँ एक बार रिपीट करके। पहले भी अनेक महिलाओं ने अपने देश और समाज की उन्नति के लिए बहुत से काम किए, जैसे Lakshmibai, Ahilyabai Holkar, Margaret Thatcher, Elizabeth, Indira Gandhi, Bandaranaike आदि विश्व प्रसिद्ध महिलाएं हुई। यदि ये रक्षित, पालित और शिक्षित ना होती तो वे उच्च पदों को सुशोभित करने में कैसे समर्थ होती। यानी कि अगर ये अनपढ़ होती महिलाएं तो क्या ये ऊंचे ऊंचे पदों पे आती? नहीं आती ना। इनका नाम हो पाता? नहीं हो पाता। अगर इनका पालन पोषण अच्छे ढंग से ना हुआ होता तो क्या ये समर्थ हो पाती? नहीं हो पाती ना, इसलिए बताया गया। चलिए, अधुना अब जा आज सर्वोपरि सबसे बड़ी आवश्यकता अस्ति, आवश्यकता है, आज सबसे बड़ी आवश्यकता है यत कि वयम सर्वे मिलित्वा, कि हम सब मिलकर पुत्रम पुत्रीम च समानो मनेम, पुत्र और पुत्री को समान समझे। आज सबसे बड़ी आवश्यकता है कि हम सब मिलकर पुत्र और पुत्री को, बेटा और बेटी को समान समझें। अस्माभि तेषां समान रूपेण संरक्षणं लालनं पालनं शिक्षणं च करणीय। अस्माभि कहता हमें उनका, तेषां मतलब उनका, हमें उनका समान रूप से संरक्षण, लालन पालन और शिक्षण करना चाहिए। अस्माकं प्रयत्नेन, हमारे प्रयत्नों से, पुत्रा पुत्र्य च, पुत्र और पुत्रियां, देशस्य मिलित्वा देशस्य उत्थानाय, मिलकर देश के उत्थान के लिए कार्यरता भवेयु, कार्यरत हो, येन जिससे भारत देश है, भारत देश संपूर्ण संसारे, पूरे संसार में सर्वोच्चम स्थानम लभेत, सबसे ऊंचा स्थान प्राप्त करे। एषा एव अस्माकं कामना, ऐसी ही हमारी कामना है। फिर से सुन लीजिए, आज सबसे बड़ी आवश्यकता है कि हम सब मिलकर पुत्र और पुत्री को समान समझें। हमें उनका समान रूप से संरक्षण, लालन पालन और शिक्षण करना चाहिए। हमारे प्रयत्नों से पुत्र और पुत्रियां मिलकर देश के उत्थान के लिए कार्यरत हों, जिससे भारत देश पूरे संसार में सबसे ऊंचा स्थान प्राप्त करे। ऐसी ही हमारी कामना है। देश के उत्थान के लिए कार्यरत होना मतलब कार्य में लगे रहना। ओके, लास्ट लाइन है। नेक्स्ट, अतः कन्याः प्रयत्नेन संरक्षणीया पालनीया शिक्षणीया च। अतः मतलब इसलिए, कन्याः प्रयत्नेन कन्याओं के प्रयत्न से, संरक्षणीया पालनीया शिक्षणीया च, कन्याओं की प्रयत्न से रक्षा करनी चाहिए, पालन करना चाहिए और शिक्षित करना चाहिए। इसलिए कन्याओं को क्या करना चाहिए? कोशिश कर कर उनकी रक्षा करनी चाहिए, पालन करना चाहिए और शिक्षित करना चाहिए। ठीक है। भारत सर्वकारेण, भारत सरकार ने अपि बी अस्सीमन संदर्भे, इस संदर्भ में एका योजना प्रचालिता, एक योजना आरंभ की है। यत की कन्याम रक्षेत कन्याम पाठेत, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ऐसी। ओके, क्लियर है चैप्टर आपको? इस योजना के बारे में मैंने शुरू में ही आपको इंट्रोडक्शन दे दी थी स्टूडेंट्स। तो जिस भी बच्चे को ये पाठ चाहिए था और जिनके लिए भी मैंने ये अपलोड किया है, क्योंकि मैं सोच रही थी कि क्लास 8 जो है वो नेक्स्ट सेशन से शुरू करूं, कोई बात नहीं, अगर सेकंड टर्म से भी शुरू हो गई तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आगे बढ़ती चली जाऊंगी, लेकिन मुझे बताना ज़रूर कि आपको अगला चैप्टर चाहिए या नहीं चाहिए। ओके, ये शब्द शक्ति थी, यानी कि शब्द अर्थ थे जो आपको नीचे दिए गए हैं। उसके बाद आ जाइए, आपकी बुक एक्सरसाइज है, एक पद में उत्तर देना है बच्चों, यानी कि आंसर इन वन वर्ड। सामने आंसर भी लिखे हुए हैं। अस्माकं समाजः कीदृशा वर्तते, हमारा समाज कैसा है? तो हमारा समाज पुरुष प्रधान है, तो हमने लिख दिया पुरुष प्रधान है। कुरीति ना मूल कारणम किमस्ति, कुरीतियों का मूल कारण क्या है? अनपढ़ता, अशिक्षा, इलिटरेसी। ठीक है। अद्यत्वे कन्याः कानुलंकर अलंकुर्वन्ति, आजकल कन्याएं किससे सुशोभित होती हैं? उच्च पदान, उच्च पदों से, है ना, बड़े बड़े पदों पर होंगी।
चलिए नेक्स्ट, अस्माभि केषां संरक्षणम करनी है, हमें किसकी रक्षा करनी चाहिए बच्चों? पुत्री नाम, कन्या नाम लिखा है वो भी ओके, पुत्री नाम लिखना चाहिए तो पुत्री नाम लिख लीजिए, ओके, दोनों ठीक है। पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है। पूर्वे अपि नारे उत्थान उत्थानाय किम अकुर्वन्, कहता है पहले भी नारियों के उत्थान के लिए क्या क्या किया गया है, बताइए जल्दी से। नारियों के उत्थान के लिए क्या क्या किया गया पहले भी, अपने देश और समाज की उन्नति के लिए लक्ष्मीबाई, अहिल्याबाई, ये सब जिनके नाम लिए थे उन्होंने उच्च उच्च पद पर वो सुशोभित हुई थी, तो उनके लिए क्या क्या किया गया? तो बताया गया है पूर्वे अपि नार्य देशस्य समाजस्य, वैसे तो आपको लास्ट में आंसर मिल जाएंगे लेकिन फिर भी आगे यहां से लिख लीजिएगा, उत्थानाय बहुनी कार्याणि अकुर्वन्। ओके, तो नारी के उत्थान के लिए देश और समाज के बहुत से कार्य किए गए हैं। आगे आपको आंसर की प्रोवाइड कर दी गई है। ओके, आधुनिक के समाजे अपि अनेकेषु स्थानेषु किं भवति, आधुनिक समाज में अनेक स्थानों पर क्या होता है? भ्रूण हत्या, बचपन में ही पुत्रियों का वध हो जाता है ना, बस वही लिखना है यहाँ पर। संस्कृत में आंसर आगे दे दिया गया, वहां देख लीजिएगा, ये समझा दूं मैं आपको। पंच विश्व प्रसिद्ध नारी नाम नामानी, पांच विश्व प्रसिद्ध नारियों के नाम लिखने हैं, तो अभी आपको पढ़ाए गए हैं इंदिरा गांधी, अहिल्याबाई होलकर, भंडारनायके, कल्पना चावला, मार्गरेट थैचर, जिनका भी लिखना चाहे विश्व प्रसिद्ध महिलाओं के नाम लिख सकते हैं। भारत सरकार से क्या योजना, भारत सरकार की क्या योजना है बताइए जल्दी से। भारत सरकार की योजना आपने पढ़ी है, जी हाँ, कन्याम रक्षेत कन्या पाठेत इति योजना, जो कि आपके चैप्टर में लास्ट लाइन में लिखा है। चलिए आगे प्रश्न निर्माण करना है बच्चा, फ्रेम द क्वेश्चंस। अस्माकं समाजे पुत्रा श्रेष्ठ सन्ति, हमारे समाज में कौन श्रेष्ठ है? पुत्रा, राइट, तो पुत्रा की जगह हमने के लिख दिया। निरंतरम पुरुषाणाम संख्यायाम वृद्धि भवति, निरंतर किसकी संख्या में वृद्धि हो रही है? पुरुषों की, तो पुरुषानाम की जगह केशाम लिख दिया, केशाम का मतलब किसकी। शिक्षित, शिक्षित राजेशु ऐसा कुप्रथा नगण्य अस्ति, शिक्षित राज्यों में ये बुरी रीति जो है, बुरी प्रथा जो है वो ना के बराबर है। तो कहाँ पर ये बुरी प्रथा जो है वो ना के बराबर है? शिक्षित राज्यों में, ठीक है। कुत्र, हमने आज क्वेश्चन बना दिया उसका कुत्र, क्योंकि सिटीज में थोड़ी ऐसे किया जाता है, लड़कियों को मारा जाता है, गांव में लोगों की सोच ऐसी होती है, शिक्षित राज्यों में ऐसे नहीं किया जाता, स्टेट्स में ऐसा नहीं किया जाता, अच्छी अच्छी स्टेट्स हैं जो। आगे भारत सरकार ने एक योजना प्रचलित है, भारत सरकार ने एक योजना प्रचलित की, तो कौन सी एक योजना प्रचलित किसने की है, किसने की है, तो किसने की होगी संस्कृत केन। ओके, चलिए नेक्स्ट, अब आपके सामने है वाक्यों को उचित क्रम में दोबारा आपको लिखना है, यानी कि rewrite the sentence in proper words. आगे जब आपको आंसर की मिलेगी तो पूरा वाक्य मैंने लिख कर दे दिया है आपको। यहाँ पर मैंने नंबर डाल दिए हैं कि पहले नंबर पे कौन सा वर्ड आना है, दूसरे पे कौन सा आना है, तीसरे पे कौन सा आना है। क्लियर स्टूडेंट्स, अपने आप देख लीजिएगा क्योंकि आप एट्थ क्लास के स्टूडेंट हो। Rewrite the sentence in proper order तो आपको आता ही होगा। चलिए नेक्स्ट है भाषा अवबोधनम। शब्दों के शब्दों को अर्थों से मिलाना है। नारे का मतलब तो आप समझ ही गए होंगे स्त्रियां, ठीक है। मिलित्वा का मिलकर, उसके बाद अवनति गिरावट, उसके बाद है अभियंता इंजीनियर, उसके बाद अदत्वे आजकल। ओके क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर वन तो आपका हो गया भाषा अवबोधन का। उसके बाद आ जाइए क्वेश्चन नंबर टू। इसी के लिए मैंने आपको स्टार्टिंग में, याद है आपको जब पेज शुरू हुआ था तो स्टार्टिंग में मैंने क्री धातु में विधि लिंग लकार दे दिया था, इसीलिए दिया था क्योंकि ये एक्सरसाइज में क्वेश्चन था। बाला देशस्य उत्थानाय कार्याणि अकुर्वन्, बाला ज्यादा है, बहुवचन है तो यहाँ पर कुर्यु आएगा। अब आप वहां धातु जाके देखेंगे विधि लिंग लकार में बहुवचन तो आपको समझ में आ जाएगा। कन्याः उच्च पदेषु विद्यमान संति, संति की जगह स्यु आएगा। एषः तु पुरुष प्रधान समाज अस्ति, अस्ति नहीं आएगा, स्यात आएगा। ओके, तो दिशाएं कार्याणि कुरुता, कुरुता की जगह कुर्यताम आएगा। कुरुता वर्ड द्विवचन का है ना, तो द्विवचन में यहाँ पर कुर्याताम यूज किया गया क्योंकि हमें सारा कुछ विधि लिंग लकार में लिखना है और ये अस धातु का है। ओके, ये दो वर्ड अस धातु के हैं और वो क्री धातु के हैं, इसलिए एक धातु लिखकर दे दी थी, उसी के अकॉर्डिंग दूसरी धातु है। चलिए पद परिचय, भवेयु धातु बतानी है, फटाफट से बताइए कौन सी है। भू धातु है, लकार विधि लिंग है, प्रथम पुरुष है, बहुवचन है। कुर्वंती आता है ना विधि लिंग लकार, भवेत भवेताम भवेयु, बस भवेयु लास्ट में आ रहा है ना। भू धातु विधि लिंग प्रथम पुरुष बहुवचन। कुर्वंती क्री धातु लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन। कुर्याम क्री धातु विधि लिंग लकार उत्तम पुरुष एक वचन। दृश्यते दृश्य धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। ध्यान से देख लीजिए, ये आपकी प्रैक्टिस के लिए कार्यपत्रिका वन और कार्यपत्रिका टू दे दी गई है स्टूडेंट्स। कार्यपत्रिका वन में विशेष्य और विशेषण अलग करने हैं आपको, separate the adjective and noun. अगर आपने समझे हो विशेषण और विशेष्य कभी हिंदी में तो यही करना है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल पर विशेषण की वीडियो नहीं देखी है तो मैं इस वीडियो में उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां पे जाके विशेषण की वीडियो अच्छे से देखना, जहां मैंने प्रविशेषण समझा रखा है, जहां मैंने विशेष्य समझा रखा है विद एग्जाम्पल्स, और विशेषण तो समझा ही रखा है भेदों के साथ, वहां से समझिएगा अगर यहाँ समझ में नहीं आता है। ओके, चलिए फटाफट से आधुनिक समाज, समाजे अपि पुत्री नाम वदम भवती, आधुनिक समाज में भी पुत्रियों का वध होता है। अब विशेष्य क्या है यहाँ पर? विशेष्य हो गया आधुनिके और विशेषण हो गया समाजे। ठीक है, आंसर मिल जाएंगे आपको। अशिक्षा एव एतासाम कुरीति नाम कारणम। अब यहाँ पर एतासाम हो गया विशेष्य और विशेषण क्या हो गया हमारा? कुरीति नाम। ठीक है, उसी प्रकार से त्वम असीमन विषय जनान शिक्षितान कुरु। त्वम असीमन, असीमन क्या हो गया? असीमन हो गया विशेष्य और शिक्षितान क्या हो गया हमारा? विशेषण। सॉरी, शिक्षितान भी विशेष्य, विशेष्य ही है, असीमन भी विशेष्य ही है, और यहाँ पर विशेषण हो जाएगा विषय, विशेषण विषय। ओके, और साथ में जनान, क्योंकि लोगों की विशेषता बताइए ना। उसके बाद अधुना सर्वेषु, सर्वेषु हो गया आपका विशेष्य, बिल्कुल सही, और क्षेत्रेषु हो गया आपका विशेषण। ठीक है, सेकंड है वार्तालाप रिक्त स्थानानि पूरयत। वार्तालाप में Sanskrit, filling in the blank in the following conversation. अहम दिनेश अस्मि, तो त्वम कासी, तुम कौन हो भाई? मैं तो दिनेश हूं, तुम कौन हो? इसी तरह पूरी वार्तालाप कंप्लीट करनी है। अहम गरिमा अस्मि, त्वम किम पठसि, तुम क्या पढ़ती हो? मैं तो गरिमा हूं, तुम क्या पढ़ती हो? दिनेश है अहम गणितम, गणितम अहम लगा है ना, तो अहम के साथ आपको पता ही है पठामी आता है, राइट? तो अहम के साथ सी आता है, पटसी, तो अहम गणितम पठ पठामी। गरिमा बोल रही है तू मय्यम ना रोचते, तुम मुझे अच्छे नहीं लगते हो। ठीक है, तो यहाँ क्या लिखेंगे? गरिमा के आगे जो फिलिंग इन द ब्लैंक्स है उसमें क्या भरेंगे? तुम नहीं, गणित, यहाँ पर गणित आ जाएगा। गणित विषय की बात करिए, तू का मतलब तो, गणित तो मुझे अच्छा नहीं लगता भाई, क्योंकि दिनेश कह रहा है मुझे तो गणित अच्छा लगता है, मैं गणित पढ़ रहा हूँ, तो गरिमा कह रही है मुझे गणित अच्छा नहीं लगता। आगच्छ आओ, अहम सहायता करोमि, आओ मैं सहायता करूं। गरिमा कहती सुष्ठु अहम गच्छामि, मैं आती हूँ। चलिए आगे, कार्यपत्रिका टू है आपके सामने। अर्थ लिखकर वाक्य निर्माण करने हैं। अब अस्माकम का मतलब होता है हमारे, तो कोई भी वाक्य बना सकते हैं। अस्माकम विद्यालय कन्या पठंती, अस्माकम विद्यालय, कुछ भी लिख सकते हैं। बाल्यकाले में, बाल्यकाले का मतलब होता है बचपन में, बाल्यकाले बालकाः क्रीडन्ति। उसके बाद बहुनी है, बहुनी का मतलब बहुत से, तो नार्य बहुनी कार्याणि कुर्वन्ति, नार्य नारियां, नार्य विद्यालयम गच्छन्ति। मिलित्वा, ना मिलित्वा का होता है मिलकर, तो मिलकर ये कार्य करो, तो मिलित्वा एव कार्यम कुरु। ठीक है, उसके बाद है वाक्य शुद्ध करने हैं। माता पुत्रम स्नेहति, अब पुत्रम की जगह यहाँ पर क्या आ जाएगा? पुत्रे, पुत्र को। ठीक है, उसके बाद है नर नेत्रेन, नेत्राभ्याम नहीं आएगा, दो नेत्रों को नहीं, नेत्रे नेत्रों से।
नर नेत्रों से, नर नेत्रेन काणय अस्ति, नेत्रों से क्या है? काना है। आगे आ जाइए, माँ मोदकम रोचते, मुझे मोदक अच्छे लगते हैं, तो माम थोड़ी आएगा यहाँ पे, तो मैया माना चाहिए ना। उसके बाद है सर्वे कन्याः पठंती, सर्वे नहीं कन्या ज्यादा है, बहुवचन है, तो यहाँ पे सर्वाः, ओके, सर्वाः कन्या पठंती। छात्रे भी, छात्रे भी नहीं, छात्रों में रमेश श्रेष्ठ है, छात्रेषु। चलिए आगे अनुवाद करना है संस्कृत में, ट्रांसलेट इंटू संस्कृत। आज बालिकाएं शिक्षित हैं, अद्य कन्याः शिक्षिता सन्ति। शिक्षा से देश का उत्थान होता है, शिक्षा से शिक्षा, ऐसे लिखते हैं ना शिक्षा, शिक्षा देशस्य उत्थानम भवति। शिक्षित होकर बच्चे देश का सम्मान बढ़ाते हैं। शिक्षिताः भूत्वा बालकाः देशस्य सम्मानम वर्धयन्ते। वर्धयन्ते के स्पेलिंग देख लीजिए एक बार। आगे देखो, अशिक्षा सभी कुरीतियों की जड़ है, अशिक्षा सर्वासाम कुरीतीनां मूल कारणम अस्ति। इसलिए हम बच्चों को कहते हैं प्लीज पढ़ लीजिए बच्चों, आगे भविष्य हमारा अच्छा बन जाएगा। बिना पढ़ाई के आगे का जमाना बिल्कुल नहीं है, पढ़ना बहुत ज़रूरी है, कंपटीशन बहुत है। लास्ट आपका रह गया था, भारत देश हमेशा उन्नति करेगा, तो भारत देश सदा उन्नतिम करिष्यति। ये उत्तर तालिका में आंसर दे दिए गए हैं, कार्यपत्रिका वन के भी और कार्यपत्रिका टू के भी। ध्यान से देख लीजिए, ध्यान से समझ लीजिए। अगर नेक्स्ट चैप्टर की डिमांड है तो मुझे प्लीज़ जिस तरह ये बताया है चैप्टर डालने के लिए, अगला चैप्टर भी बता दीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर हमारा चैप्टर नाइन class eight NAI Deep Manika का होता है कंप्लीट, और ये हमने बच्चों को दे दिए हैं बुक की एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चंस के आंसर। ओके, अगर वहाँ पर स्क्रीन पर समझ में ना आया हो तो यहाँ से आप देख सकते हैं, हेल्प ले सकते हैं। फिर भी अगर कुछ समझ में ना आए तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, आपको आपके सवालों के जवाब मिल जाएंगे। मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, बहुत कीमती समय निकालकर आपके लिए ये वीडियो बनाया मैंने। कमेंट कीजिएगा अच्छी लगी हो वीडियो, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं देने जा रही हूँ विशेषण विशेष्य की वीडियो का लिंक, जो हिंदी में मैंने ऑलरेडी समझा रखा है। अगर हिंदी की भी कोई बुक आपको रेफर करनी है इस चैनल पर तो मुझे ज़रूर बताइएगा, चाहे मैं नेक्स्ट सेशन से शुरू करूं या फिर सेकंड टर्म से ही शुरू कर लूं, मुझे बताइएगा ज़रूर आपको हिंदी की कौन सी बुक चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, जल्दी मिलती हूँ आपको आपकी नई वीडियो के साथ। Till then good bye.